मिहिर ने निखिल की बात सुनकर कहा, बैठो निखिल, और मुझे इसकी सारी डिटेल्स चाहिए। मुझे यहाँ पर थोड़ी गड़बड़ी लग रही है। निखिल ने मिहिर की बात मानकर उसे उसी के लैपटॉप पे सारी डिटेल्स दिखाई और उससे कहा, नहीं सर, यहाँ पे कोई गड़बड़ी नहीं है। रुकिए, मैं आपको दिखाता हूँ। ये लीजिए और इसे चेक कीजिए। मिहिर उन डिटेल्स को चेक करने लगा। जैसे ही मिहिर को समझ में आया, उसने कहा, अरे हाँ ये तो ठीक है, शायद मैंने उसे ठीक से देखा नहीं था। निखिल ने पूछा मिहिर सर, अचल नहीं आया, कोई प्रॉब्लम हुई है क्या? मिहिर ने उसकी बात सुनकर तुरंत कहा, अरे हाँ देखो, मैं तुम्हें यह बात बताना तो भूल ही गया। मिहिर ने जैसे ही ये बात बोली, निखिल थोड़ा हैरान होते हुए बोला, कौन सी बात? मिहिर ने बताया आ, वो एक्चुअली अचल को उसकी पसंद की कंपनी ने इंटर्नशिप ऑफ़र कर दी है और वो इंटर्नशिप करने वाला है तो शायद अब वो यहाँ नहीं आ पाएगा। मिहिर की बात सुनते ही निखिल ने जल्दी से कहा, अरे लेकिन क्यों? उसने इतने कम टाइम में मेरी इतनी ज़्यादा हेल्प कर दी। अब अगर वो नहीं आएगा तो मुझे फिर से पहले की तरह सारा काम देखना पड़ेगा। मिहिर निखिल की बात समझ रहा था कि अचल ने उसकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प कर दी थी और इसीलिए निखिल नहीं चाहता था कि वो काम छोड़े। तभी मिहिर ने कहा, अब अगर उसे अपनी फेवरेट कंपनी में जॉब मिल रही है तो मैं उसे फोर्स तो नहीं कर सकता ना? निखिल ने भी हाँ में सिर हिलाया और कहा, हाँ ये बात भी बिल्कुल सही है। चलिए कोई बात नहीं, मैं कर लूँगा। निखिल को इस तरह से बोलते देखकर मिहिर ने कहा, नहीं देखो, अगर तुम्हें काम करने में कोई प्रॉब्लम हो रही है या तुम्हें किसी की हेल्प की ज़रूरत है तो मुझे बताओ, मैं तुम्हारी हेल्प करवा दूँगा। निखिल ने ना में सिर हिलाते हुए कहा, अरे नहीं नहीं मिहिर सर, मैं पहले भी तो सारा काम अकेले ही करता था तो मैं अभी भी कर लूँगा। वो तो बस कुछ दिन अचल था तो मुझे थोड़ी हेल्प हो गई थी। मिहिर ने उसकी बात सुनकर कहा अच्छा ठीक है, तुम बिल्कुल परेशान मत हो, मैं एक बार फिर अचल से पूछ लूँगा। अगर उसे थोड़ा टाइम होगा तो वो तुम्हारी हेल्प करने के लिए शायद मान जाए। निखिल ने मिहिर को मना करते हुए कहा, नहीं नहीं मिहिर सर, मैं नहीं चाहता मेरी वजह से वो अपना काम छोड़कर यहाँ बिज़ी हो जाए, इसलिए आप उसे कुछ मत कहिएगा। निखिल के इस तरह मना करने पर मिहिर ने हाँ में सिर हिलाया और वापस से अपने काम में बिज़ी हो गया। कुछ देर तक मिहिर टी हाउस में रुका और उसके बाद फिर वहाँ से सीधे विला की तरफ़ जाने लगा। उधर आलिया अपने केबिन में बैठी थी और तभी किसी ने उसके केबिन के दरवाजे पर नॉक किया। आलिया ने उसे अंदर आने के लिए कहा और टी हाउस का एक वर्कर बड़ा सा बॉक्स आलिया को देकर वहाँ से चला गया। आलिया ने जैसे ही उस बॉक्स को खोला तो उसमें काफ़ी सारी चॉकलेट्स थीं। उस बॉक्स में सिर्फ़ मिहिर का नाम लिखा हुआ था। आलिया वो चॉकलेट बॉक्स देखकर काफ़ी ज़्यादा खुश हो गई और बोली, पता नहीं मिहिर ने इतनी सारी चॉकलेट्स क्यों भिजवाई हैं? वो जानता है कि मैं इतना ज़्यादा मीठा नहीं खाती फिर भी। इतना सोचकर आलिया ने मिहिर को तुरंत कॉल किया और कहा, hello mister Mihir, happy chocolate day and thank you for the chocolates. Mihir ने आलिया की आवाज़ सुनकर कहा, आलिया ने कहा, इतनी सारी चॉकलेट्स देने की क्या ज़रूरत थी मिहिर? तुम्हें पता है ना मैं ज़्यादा मीठा नहीं खाती। मिहिर ने कहा।
आलिया ने मिहिर की बात सुनकर कहा, नहीं नहीं, मेरा वो मतलब नहीं था। इतना बोलते बोलते अचानक से आलिया चुप हो गई। मिहिर ने कहा, आलिया ने मिहिर की इस बात का कोई जवाब नहीं दिया और कहा तुम इस टाइम कहाँ हो मिहिर? मिहिर ने कहा, आलिया ने कहा, मेरा काम ऑलमोस्ट खत्म हो गया है तो प्लीज़ मुझे होटल से पिक कर लो ना। मिहिर ने मुस्कुराते हुए कहा, मिहिर ने तुरंत अपनी कार मोड़ी और आलिया को लेने के लिए होटल की तरफ़ चला गया। मिहिर जैसे ही वहाँ पहुँचा तो उसने देखा आलिया पहले से ही होटल के बाहर आकर खड़ी हुई है और जैसे ही उसने मिहिर की कार देखी, वो खुश हो गई और मिहिर ने उसके सामने आकर कार रोकी। आलिया तुरंत कार में बैठी और आलिया के हाथ में वो चॉकलेट का डिब्बा था। मिहिर ये देखकर मुस्कुराया और कार ड्राइव करने लगा। आलिया ने चॉकलेट बॉक्स खोला और उसमें से एक चॉकलेट खोलकर एक बाइट ली। मिहिर ने उसे चॉकलेट खाते देखकर कहा, <laughs> तुम सच में बिल्कुल छोटे बच्चों की तरह चॉकलेट खाती हो आलिया। आलिया ने कहा
हम्म, अच्छा तो बड़ों की तरह कैसे चॉकलेट खाई जाती है मुझे खाकर बताओ हुँ?
इतना बोलकर आलिया ने अपने हाथ में पकड़ी हुई चॉकलेट मिहिर की तरफ़ बढ़ा दी। मिहिर ने भी मुस्कुराते हुए आलिया के हाथ से चॉकलेट खा ली और थोड़ा फ्लर्ट करते हुए कहा हम्म ये चॉकलेट तो कुछ एक्स्ट्रा स्वीट हो गई है हुँ? आलिया मिहिर की इस बात को समझ नहीं पाई और उसने कंफ्यूज होते हुए कहा, नहीं तो मैंने भी ये खाई है, मुझे तो बिल्कुल सही लगी। मिहिर ने कहा, हाँ अच्छी तो बहुत ज़्यादा थी, लेकिन तुमने अपनी जूठी चॉकलेट मुझे दी ना, इसीलिए इसमें तुम्हारे प्यार की मिठास आ गई। आलिया मिहिर की बात सुनकर ना में सिर हिलाते हुए बोली, <laughs> ओ गॉड मिहिर, तुम और तुम्हारे फ्लर्ट करने के तरीके। मिहिर भी आलिया को इस तरह से मुस्कुराते देखकर खुश हो गया। मिहिर ने पूछा, आलिया, तुमने मुझे यहाँ पर क्यों बुलाया? आलिया ने मिहिर का सवाल सुनते ही कहा, हाँ, मैंने तुम्हें इसलिए बुलाया था क्योंकि इतना बोलकर आलिया ने कहा, मिहिर, यहाँ से कार मोड़ो, हमें इसके आगे चलना है। मिहिर ने आलिया की बात सुनी और तुरंत कार मोड़ते हुए कहा, लेकिन हम जा कहाँ रहे हैं वाइफी? मिहिर की बात का जवाब देते हुए आलिया ने कहा, तुमने मुझे इतनी सारी चॉकलेट्स दी हैं जो मैं खाऊँगी नहीं, इसलिए हम ये चॉकलेट्स बांटने जा रहे हैं। मिहिर सीधा कार ड्राइव करता जा रहा था। उसने कंफ्यूज होते हुए पूछा, लेकिन हम किसे बांटेंगे चॉकलेट? आलिया ने मिहिर की बात सुनकर एक पार्क के सामने कार रुकवाई जहाँ कई सारे गरीब बच्चे खेल रहे थे। आलिया ने उन बच्चों की तरफ़ इशारा करते हुए कहा, उन्हें। मिहिर के चेहरे पर बड़ी सी मुस्कुराहट आई और वो बोला, <laughs> तुम्हारी यही आदतें तो मुझे और ज़्यादा तुम्हें प्यार करने पर मजबूर कर देती हैं आलिया। इतना बोलकर मिहिर और आलिया कार से बाहर उतरे और उन दोनों ने वहाँ पर खेल रहे सभी बच्चों को चॉकलेट बांटी और दोनों ही सीधे वहाँ से वापस विला आ गए।
दूसरी ओर धरा अभी भी ऋषभ के घर में थी और उन सबने डिनर कर लिया। डिनर करके धरा अपने रूम में चली गई और तभी ऋषभ कुछ देर बाद उसके रूम में आया और उसने धरा को देखा। धरा अपना सामान बैग में रख रही थी और उसे ऐसा करते देखकर उसने कहा, क्या बात है धरा, तुम ये सारा सामान बैग में क्यों रख रही हो? धरा ने ऋषभ की बात सुनकर कहा, वो मैं पैकिंग कर रही हूँ। ऋषभ को यह बात काफ़ी ज़्यादा खटकी और वो तुरंत बोला हम्म किस चीज़ की पैकिंग? तुम कहीं जा रही हो क्या? धरा ने उसकी तरफ़ देखा और हाँ में सिर हिलाया। धरा को इस तरह से हाँ में सिर हिलाते देखकर ऋषभ ने कंफ्यूज होते हुए कहा, कहाँ जा रही हो तुम? धरा ने एक गहरी सांस लेते हुए कहा ऋषभ, मुझे यहाँ पर रहते हुए काफ़ी टाइम हो गया है और कभी ना कभी तो मुझे वापस अपने घर जाना ही पड़ेगा ना। ऋषभ ने जैसी धरा की बात सुनी, उसने तुरंत धरा का हाथ पकड़ा और उसे पैकिंग करने से रोकते हुए कहा, क्या मतलब है तुम्हारा? यह घर भी तो तुम्हारा ही है। तुम यहाँ से जाने की बातें क्यों कर रही हो? धरा ने जैसे ही वहाँ से जाने की बात की, ऋषभ काफ़ी ज़्यादा अपसेट हो गया। वो नहीं चाहता था कि धरा उसे छोड़कर वापस अपने घर जाए। धरा ने ऋषभ का हाथ पकड़ा और उसे अपने बगल में बिठाते हुए कहा, ऋषभ, तुम इतना ज़्यादा क्यों अपसेट हो रहे हो? वैसे भी मैं यहाँ पर इस तरह से अब और दिन नहीं रुकना चाहती। ऋषभ धरा की बात मानने को तैयार नहीं था और उसने ना में सिर हिलाते हुए कहा, नहीं नहीं नहीं, मैं तुम्हें यहाँ से कहीं नहीं जाने दूँगा। तुम मत जाओ धरा। धरा ने ऋषभ को इस तरह परेशान होते देखकर कहा, कैसी बातें कर रहे हो ऋषभ? और वैसे भी हम पहले की तरह सेंटर में तो मिलेंगे ही ना, वो भी रोज। ऋषभ ने ना में सिर हिलाया और कहा, नहीं, तुम्हें यहाँ पे रहने में क्या प्रॉब्लम है? धरा ने ऋषभ को समझाते हुए कहा, मैंने दादी से भी बात कर ली है, कल सुबह ही हम यहाँ से निकलेंगे। ऋषभ ने धरा का हाथ पकड़ा और कहा अच्छा मेरी बात सुनो, वैलेंटाइंस डे के बाद चली जाना, तब तक रुक जाओ ना। धरा ने ऋषभ की बात सुनकर कहा, नहीं, मैं दादी से बोल चुकी हूँ और दादी ने आंटी से भी बात कर ली है तो अब अगर मैं उनसे कुछ दिन और रुकने के लिए कहूँगी तो अच्छा नहीं लगेगा। ऋषभ ने कहा तो तुम मत कहो, मैं कह दूँगा, मैं मम्मी से बात कर लूँगा, लेकिन तुम्हें वैलेंटाइंस डे से पहले नहीं जाने दूँगा। धरा ऋषभ को समझाना चाह रही थी। उसने ऋषभ का हाथ पकड़ा और कहा, ऋषभ मेरी बात सुनो। ऋषभ ने कहा, नहीं, मैं तुम्हारी कोई बात नहीं सुनूँगा और तुम वैलेंटाइंस डे के बाद ही जाओगी। इतना बोलकर ऋषभ तुरंत धरा के रूम से बाहर निकल आया और धरा ने अपने सिर पर हाथ मारते हुए कहा, ओ गॉड ऋषभ, तुम इस तरह से बिहेव क्यों कर रहे हो? धरा ने उसकी बात नहीं सुनी और अपना पूरा सामान पैक कर लिया। धरा अपना सामान पैक कर रही थी कि तभी धरा के रूम का गेट खुला। धरा ने जैसे ही पलटकर देखा तो ऋषभ अपनी मम्मी के साथ उसके रूम में आया हुआ था और ऋषभ की मम्मी ने उससे कहा, क्या बात है ऋषभ, तू तू मुझे यहाँ पर लेकर क्यों आया है? ऋषभ ने अपनी मम्मी का हाथ पकड़ा और उन्हें बिल्कुल धरा के सामने लाकर खड़ा करते हुए कहा, देखिए ना मम्मी, धरा मैम यहाँ से जाने के लिए पैकिंग कर रही हैं। ऋषभ की मम्मी ने उसकी बात सुनकर कहा, हाँ मुझे पता है, सुबह धरा की दादी ने मुझसे बात की थी। मैं तो बोल रही थी कि कुछ दिन और रुक जाइए, लेकिन वो मानी ही नहीं। ऋषभ ने कहा, मम्मी आप बोलिए ना धरा मैम से कि वो कुछ दिन और रुक जाएँ। ऋषभ की मम्मी ने ऋषभ की तरफ़ देखा और कहा, मैं बोल चुकी हूँ बेटा, लेकिन अब अगर उन्हें अपने घर जाना ही है तो मैं ज़बरदस्ती तो नहीं करूँगी ना।
ऋषभ ने जिद करते हुए कहा, क्यों नहीं मम्मी, बस कुछ ही दिनों की तो बात है। मैं कौन सा ज़्यादा दिनों के लिए बोल रहा हूँ? लेकिन आप धरा मैम को बोलिए ना कि वो बस इस वीक रुक जाएँ। ऋषभ की मम्मी ने कहा, क्यों? ऐसा क्या है इस वीक में? ऋषभ धरा की तरफ़ ही देख रहा था और उसने बिना सोचे समझे कह दिया, अरे मम्मी, वैलेंटाइंस डे है ना, उसके बाद बोलिए ना वो चली जाएँगी। ऋषभ ने जैसे ही ये बात बोली, धरा ऋषभ को घूर कर देखने लगी। ऋषभ की मम्मी ने ऋषभ की तरफ़ अपनी भौहें सिकोड़ते हुए कहा, क्या कहा तूने? वैलेंटाइंस? धरा ने बात संभालने की कोशिश की और कहा, ये क्या बोल रहे हो तुम ऋषभ? कुछ नहीं आंटी आ, आ, आप ऋषभ की बात पर ध्यान मत दीजिए और हम कल ही यहाँ से चले जाएँगे। इतना बोलकर धरा ऋषभ को घूर कर देखने लगी। धरा की बात सुनकर ऋषभ की मम्मी ने धरा की तरफ़ देखकर मुस्कुराया और ऋषभ का कान पकड़ते हुए कहा, क्या बात है? तू मुझे पूरी बात बताएगा या मैं यहाँ से जाऊँ? ऋषभ ने धरा की तरफ़ देखा और कहा हाँ मम्मी, मैं आपको पूरी बात बताता हूँ, लेकिन आप प्रॉमिस कीजिए कि आप मुझे डांटेंगी नहीं। धरा ने जैसे ही ऋषभ की बात सुनी, उसका गला बिल्कुल सूख गया और उसने मन में कहा, ये ऋषभ क्या करने जा रहा है? कहीं अपनी मॉम को हमारे बारे में तो नहीं बताएगा? नहीं ऋषभ, प्लीज़ ऐसा मत करना। क्या ऋषभ सच में अपनी मॉम को धरा और अपने रिलेशन के बारे में बताएगा या धरा उसे ऐसा करने से रोक लेगी? और अगर ऋषभ ने अपनी मॉम को यह बात बताई तो वो उन दोनों के सामने किस तरह रिएक्ट करेंगी? जानने के लिए सुनते रहिए raeeszada, सिर्फ़ और सिर्फ़ pocket fm पर।